नमस्कार दोस्तों, मैं आपको अपने चैनल JUGAADINDIATECHNOLOGY में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम यहां पे जे जुगाड़ आई इंफॉर्मेशन और टी टेक्नोलॉजी से रिलेटेड सब्जेक्ट के बारे में बात करते हैं। दोस्तों, आज का सब्जेक्ट है हमारा टेक्नोलॉजी से रिलेटेड। दोस्तों, हमने अपने पिछले वीडियो में जाना था कि file क्या होता है, फाइलिंग किसे कहते हैं, file के पार्ट्स कौन-कौन से होते हैं और file का पार्ट्स के मटेरियल क्या होते हैं और फाइलिंग कितने प्रकार की होती है। दोस्तों, अगर यह वीडियो आपने मिस कर दी है तो इसका लिंक हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, जिसमें आप जाकर क्लिक करके अवश्य देखें। दोस्तों, आज हम जानेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ file, यानी कि रेती का वर्गीकरण कितने प्रकार से होता है। रेती का वर्गीकरण होता है ग्रेड के आधार पर, रेती का वर्गीकरण होता है कट के आधार पर और शेप के आधार पर तथा स्पेशल पर्पस file के आधार पर किया जाता है। आज हम बात करेंगे रेती का वर्गीकरण ग्रेड के आधार पर। दोस्तों, अगर आप इस वीडियो में नए हैं तो कृपया करके सब्सक्राइब का बटन दबा दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको आगे आने वाली ऐसी वीडियो सबसे पहले प्राप्त हो। दोस्तों, आज हम ग्रेड के आधार पर फाइल्स के प्रकार जानेंगे। सबसे पहले हम जानेंगे कि ग्रेड होता क्या है। ग्रेड क्या होता है, इसमें प्रति वर्ग सेंटीमीटर में दांतों की संख्या को लिया जाता है। जैसा कि आप पिक्चर में देख पा रहे हैं, एक वर्ग सेंटीमीटर में जितने दांते आते हैं उसी के हिसाब से ग्रेड का आधार पे file का वर्गीकरण किया जाता है। दोस्तों, हमने यहाँ पर 8 इंच के file को यानी कि 200 एम एम के file को दांतों को बेस मानकर ग्रेड के आधार पर वर्गीकरण को समझाने की कोशिश किया है। लंबाई के हिसाब से दांतों की संख्या घटती बढ़ती है, जो कि हम वीडियो के अंत में file का चार्ट दिखाएंगे, तो वीडियो में अंत तक जरूर बने रहें। दोस्तों, आइए हम जानते हैं ग्रेड के आधार पर file 6 प्रकार के होते हैं, जिसमें पहला file है rough file, bastard file, second cut file, smooth file, dead smooth file और super smooth file. आइए एक एक करके इन सभी फाइलों के बारे में हम डिटेल में जानते हैं। दोस्तों, rough file, rough file में अक्सर 7 दांते पाए जाते हैं प्रति वर्ग सेंटीमीटर में। इसका प्रयोग सामान्यतः रफ फाइलिंग के लिए होता है। इसमें फिनिशिंग नहीं आती है, जैसा कि नाम से ही प्रदर्शित होता है rough file. इसका प्रयोग प्रायः सॉफ्ट मटेरियल के लिए या ज़्यादा से ज़्यादा मटेरियल को कट करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। अगला file है bastard file. Bastard file में प्रति वर्ग सेंटीमीटर 11 दांते पाए जाते हैं। इसका प्रयोग वर्कशॉप में सबसे ज़्यादा किया जाता है। इसका फिनिशिंग rough file से अच्छा होता है, परंतु इतना भी अच्छा नहीं होता है। सेकंड cut file अगला file हमारा है ग्रेड के आधार पर। इसमें प्रति वर्ग सेंटीमीटर 16 दांते पाए जाते हैं। इसका प्रयोग हार्ड मटेरियल को file करने के लिए, घिसने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। इसमें फिनिशिंग अच्छी आती है। दोस्तों, यहाँ पर परीक्षक एक बहुत ही शानदार गूगली मारता है और वो गूगली क्या होता है मैं बताता हूँ। दोस्तों, परीक्षा में अक्सर क्वेश्चन आता है, second cut file किस आधार का वर्गीकरण है, और ऑप्शन दिए रहते हैं दो, कट के आधार पर या ग्रेड के आधार पर। और सारे छात्र यहीं पे बोल्ड हो जाते हैं क्योंकि सेकंड कट फाइल में कट लिखा हुआ है, इसलिए सवाल का जवाब देकर आते हैं कि कट के आधार पर। परंतु दोस्तों इस बात का खास ध्यान रखें कि सेकंड कट फाइल ग्रेड के आधार पर फाइल का वर्गीकरण है। दोस्तों जैसा कि यहाँ पे पिक्चर में देख सकते हैं, सिंगल कट फाइल और डबल कट फाइल, यह वर्गीकरण होता है कट के आधार पर। परंतु इसमें ध्यान देने वाली बात है कि सिंगल कट और डबल कट, यानी कि टर्मिनोलॉजी क्या यूज हो रही है, शब्द क्या यूज हो रहे हैं, सिंगल और डबल, जबकि सेकंड कट जो है ग्रेड के आधार पर होता है। और आप एक विशेष ध्यान और देखिए दोस्तों यहाँ पे कि सिंगल कट और डबल कट दोनों में ही सेकंड कट का फाइल पाया जाता है। तो दोस्तों कभी बोल्ड ना होइए, छक्का मारिए यहाँ पे। सेकंड कट फाइल ग्रेड के आधार पर फाइल के प्रकार हैं। तो आइए दोस्तों अगला फाइल देखते हैं, smooth file. Smooth file, smooth file के प्रति वर्ग सेंटीमीटर में 22 दांते पाए जाते हैं। इसका प्रयोग अच्छे सरफेस फिनिश के लिए किया जाता है। दोस्तों अगला फाइल है dead smooth file. इसके प्रति वर्ग सेंटीमीटर 30 से 45 दांते पाए जाते हैं। इसका हाई एक्यूरेसी प्राप्त करने के लिए इस फाइल का प्रयोग किया जाता है। इसका प्रयोग कम टॉलरेंस वाले प्रोडक्ट को बनाने में किया जाता है। जैसे किसी साफ्ट पे कम प्रोडक्ट, कम टॉलरेंस दिया है तो उसमें इससे फाइनल साइज यानी प्रिसीजन वर्क के लिए यूज़ किया जाता है। इसकी लंबाई 100 सेंटी, सौ एम एम से लेकर 350 एम एम तक पाई जाती है। अगला है super smooth file. Super smooth file क्या होता है दोस्तों? इसमें प्रति वर्ग सेंटीमीटर में 45 से पैंसठ फाइल, पैंसठ दांते होते हैं। आमतौर पर इसको सिंगल कट में ही बनाया जाता है क्योंकि इसमें ज़्यादा फिनिश देने की ज़रूरत होती है। दोस्तों यह 100 एम एम से लेकर 250 एम तक की लंबाई में बनाया जाता है और इस फाइल का ज़्यादातर प्रयोग सौ ब्लेड यानी आरी के ब्लेड को धार लगाने में, हेक्सा ब्लेड के को धार लगाने में या ड्रेसिंग टूल को धार लगाने में प्रयोग में किया जाता है। दोस्तों आइए हम डिस्कस करते हैं फाइल चार्ट पे। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे ही 100, 150 और 200 एम तक में हम लोग बढ़ते क्रम में जाते हैं, वैसे ही rough file में 10, 8 और 7 यानी कि दांतों की संख्या घटती जाती है। तो दोस्तों आपने यहाँ पे क्या देखा, जैसे जैसे फाइल की लंबाई बढ़ती है वैसे वैसे दांतों की संख्या कम होती जाती है। दोस्तों तो आज हमने जाना यहाँ पर ग्रेड के आधार पर फाइल के वर्गीकरण। दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और अगर यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करना ना भूलें क्योंकि आपका एक लाइक हमारे प्रोत्साहन को बढ़ाता है। धन्यवाद दोस्तों।